Hello everyone, welcome back to my channel Taramadhu ki Rasoi. तो फ्रेंड्स, पहली बार मुझे लाइफ में चोको चिप वाली Cookies का Order आया है, तो मैंने सोचा क्यों ना इस वीडियो को बहुत ही डिटेल में बनाऊं सो that जो मेरे homebakers हैं कुछ नया try करना चाहते हैं उनको कुछ नया सीखने को मिले। और फिर मैंने उसे एक बहुत ही डेकोरेटिव से बॉक्स में रख करके पूरी पैकिंग प्राइसिंग के साथ वीडियो में दिखाया है। और ये जो साउंड आप सुन रहे हैं ना, ये इसी की है, बहुत ही क्रंची और बहुत ही मस्त Cookies बनी है, और वो भी केवल दो इंग्रेडिएंट्स के साथ। तो मेरे homebakers को खूब सारा profit कमाने के लिए और कुछ नया सिखाने के लिए काफी यूजफुल सी ये रेसिपी है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर ना फ्रेंड्स, chocolate cookies बनाने के लिए मैं कोई मैदा या स्क्रैच से आज नहीं बनाने वाली, मैं डायरेक्ट चॉकलेट वाली Cookies का प्रीमिक्स यूज करने वाली हूँ। और ये आपको आधा के जी, एक के जी, ढाई सौ ग्राम की पैकिंग में भी मिल जाएगा। तो आप इसे मंगवाने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर मैसेज कर सकते हैं या फिर मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से link लेकर के, नंबर लेकर के उनसे कांटेक्ट करके मंगवा सकते हैं। और इसमें फ्रेंड्स कोई भी तामझाम आपको करने की जरूरत नहीं है। आप होम बेकर हैं तो आप समझते होंगे कितना सारा फिलारा मचता है, मैदा लाएं, चीनी लाएं, ये लाएं, वो लाएं। बस आपको इसमें क्या करना है, सिर्फ प्रीमिक्स लेना है और फटाफट बना लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये 500 ग्राम का पैकेट था, तो मैंने कप से मेजरमेंट ले लेकर के इस बाउल में से डाला है। तो मेरे 4 कप भर करके ये प्रीमिक्स जो है निकला है। थोड़ा लास्ट में बच गया है, वो मैं इसे ऐसे ही डाल रही हूँ। ये देखिए, अब हमारे पास ये आधा के जी प्रीमिक्स है, तो आप देख लीजिएगा आपको कितनी Cookies बनानी है, उस हिसाब से मेजरमेंट ले लीजिएगा। तो 500 ग्राम प्रीमिक्स को अभी हमने निकाला है, साइड में रख देते हैं। अब इसमें जो दूसरा इंग्रेडिएंट चाहिए होगा फ्रेंड्स, वो होता है बटर। तो बटर आप सॉल्टेड, अनसॉल्टेड कैसा भी लें, बट मार्केट वाला ही लें, घर वाला जो बटर होता है वो ना लें, जो मलाई वगैरह से बनाते हैं उसको आप अवॉइड करें। तो यहाँ पर मेरा आधा केजी का बटर था, जिसमें 250 के ये दो बार्स थे, तो मैंने एक बार ले लिया है और इसका भी हम आधा इसमें यूज करेंगे। लगभग 125 ग्राम हम बटर लेंगे। और बटर फ्रेंड्स आपको रूम टेम्परेचर पर रखा हुआ बिल्कुल नहीं लेना है, थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रखिएगा, लगभग 5-10 मिनट के लिए, और उसे बाहर निकाल दीजिएगा। इतना सॉफ्ट वो हो जाए कि देखिए चाकू से जब मैं ऐसे काट रही हूँ ना तो वो कट जाए, बहुत ज्यादा सॉलिड नहीं होना चाहिए, बहुत ज्यादा लिक्विड भी नहीं होना चाहिए। तो यहाँ छोटे-छोटे पीसेस मैंने कर लिए हैं और अब इसको ना हम थोड़ा सा विस्क करेंगे, मतलब इसके अंदर थोड़ी सी एयर लाएंगे। तो बढ़िया से फेंट लीजिएगा, इसे हैंड विस्कर से ही हो जाएगा। इलेक्ट्रिक बीटर है तो उससे भी कर सकते हैं, बट ये थोड़ा सा ही काम है, तो मैं इसे हैंड विस्कर से कर रही हूँ। और अगर आपको दिक्कत आती है ना कि ये विस्क नहीं हो रहा है, तो इसमें आप थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल मिला लीजिएगा, लगभग हाफ टी स्पून के करीब, और फिर विस्क कीजिएगा तो ये आराम से आपका जो विस्कर है वो घूमने लगेगा। तो इस तरीके से लगभग 1-2 मिनट मैंने इसे अच्छे से घुमाया, ये काफी फ्लफी हो गया। और देखिए मैंने थोड़ा सा इसमें रिफाइंड ऑयल डाला है, और ताकि ये ना अच्छे से अभी घूमने लग जाए। ये देखिए अच्छे से फेंटूंगी ना तो ये बढ़िया बढ़िया से घूमेगा और इसके अंदर बढ़िया सी एयर भी आ जाएगी, और ये हमारी Cookies को क्रंची बनाने में ना बहुत हेल्प करेगी। तो लगभग 1-2 मिनट लगता है फ्रेंड्स, इसमें मेहनत लगती है। बटर अच्छे से विस्क होगा तो Cookies भी अच्छी बनेंगी।
तो ये हमारा बटर अच्छे से विस्क हो गया है। अब इसमें धीरे धीरे हम ये जो Cookies वाला प्रीमिक्स है वो मिलाएँगे। तो थोड़ा थोड़ा करके मिलाना है। पहले देखिए मैंने थोड़ा डाला है। अब स्पैचुला से मैं कट एंड फोल्ड करके इसको अंदर मिक्स करूँगी और फिर बाकी का प्रीमिक्स डालूँगी और धीरे धीरे करके ये सारा ही प्रीमिक्स हमें इसमें ऐड कर देना है। फिर ज़रूरत के हिसाब से फ्रेंड्स आप इसमें थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल या चाहे तो देसी घी भी डाल सकते हैं। सारी चीज़ें मैं थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालूँगी सो that हम इसका एक डो बना लें। हमें बहुत सॉफ्ट डो नहीं बनाना इसका और बहुत टाइट भी नहीं बनाना, एकदम मीडियम कंसिस्टेंसी का बनाना है। और यहाँ पर एक टिप दे दूँ फ्रेंड्स कि यहाँ अगर हमने दूध या पानी यूज़ कर लिया ना तो हमारी Cookies की शेल्फ लाइफ कम हो जाएगी। तो कोशिश करें बटर या ऑयल से ही इसका डो बना लें, जैसे कि मैं अभी बना रही हूँ। तो देखिए थोड़ा थोड़ा प्रीमिक्स करके डालती जा रही हूँ, ये इसमें एब्जॉर्ब करता जा रहा है और फिर से मैं डालती जा रही हूँ। तो आज की रेसिपी में फ्रेंड्स मेज़रमेंट का बहुत ध्यान रखिएगा। आधा केजी प्रीमिक्स में मैंने 125 ग्राम बटर लिया है और थोड़ा सा आप इसमें रिफाइंड ऑयल या फिर घी भी डाल सकते हैं। कैसे वो अभी दिखाऊँगी, पहले सारा प्रीमिक्स इसमें ऐड कर लेते हैं। तो मेज़रमेंट का फ्रेंड्स बहुत ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर अब देखिए मेरे पास देसी घी है, थोड़ा सा मैंने उसे पिघला लिया है और लगभग एक बड़ा चम्मच मतलब वन टेबल स्पून मैंने इसमें वो भी डाल दिया। आप ऑयल भी डाल सकते हैं, मैंने घी डाल दिया है। और अब लगता है फ्रेंड्स मैदान में कूदना होगा अपने हाथों से, क्योंकि जब तक हाथों से इसे गूंदेंगे नहीं ना, इसका सही टेक्सचर आपका नहीं आएगा। तो जैसे आटा गूंदते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही हम गूंदेंगे और इसमें अभी कोई लिक्विड नहीं डालेंगे, पहले इसको इसी में मर्ज करेंगे और फिर देखेंगे अगर लगता है टाइट है तो थोड़ा सा घी या ऑयल डाल लेंगे। और जैसे मैंने कहा पानी डालने से इसकी शेल्फ लाइफ कम हो जाएगी, तो पानी अवॉइड करें, हालाँकि ज़रूरत पड़े तो एक दो ड्रॉप डाल सकते हैं, बट मैं यहाँ नहीं डालूँगी। और यहाँ पर देखिए हमने बढ़िया से इसे गूंद लिया है। तो फ्रेंड्स कहाँ Cookies को बनाने में हमें मैदा, बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर ये सब लेना पड़ता है, चीनी छाननी पड़ती है, पूरी प्रोसेस करनी पड़ती है, इतना तामझाम फैलता है। और यहाँ पर Cookies के प्रीमिक्स में जस्ट आपको बटर डालना है, थोड़ा सा घी या ऑयल डालना है और आटे को गूंद करके तुरंत आप इंस्टेंट Cookies बना सकते हैं। और जितने का ये Cookies का प्रीमिक्स है ना फ्रेंड्स, ट्रिपल ही आपको profit कमा के देगा। अभी दिखाऊँगी लास्ट में वीडियो में कैसे, बट पहले इसे बढ़िया से हम गूंद लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने डो लगा लिया है अच्छे से सॉफ्ट सा। और अब ना फ्रेंड्स हमारी Cookies एकदम क्रंची बने तो उसके लिए एक ट्रिक है, अगर आप वो फॉलो करेंगे तो वाकई में रिजल्ट बहुत अच्छे मिलेंगे। अगर नहीं भी करेंगे तो रिजल्ट तो अच्छे आएँगे, बट जो बेस्ट चाहता है ना वो ये जरूर करे। तो उसके लिए क्या करना है, इस डो को ना हम थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रखेंगे सो that ये थोड़ा ठंडा हो जाए। तो यहाँ पर मैंने किचन की जो क्लिंग रैप होती है वो लिया है और डो आप मेरा देख सकते हैं, मैंने सिर्फ जोड़ा है, बहुत ज्यादा गूंदना नहीं है इसको। और इसमें इसको रैप करके हम फ्रिज में रखेंगे लगभग 10 से 15 मिनट के लिए, ताकि ये जो हमारा आटा है ना, ये जो डो है ये ठंडा हो जाए। तो मैं अभी फ्रिज में रख देती हूँ और 10 से 15 मिनट के बाद देखिए फ्रिज में रखने से ना ये ठंडा हो गया है और थोड़ा सा टाइट भी हो जाएगा। तो यहाँ पर जैसे जैसे आप इसे थोड़ा सा और मिक्स करेंगे सॉफ्ट होगा, बट ठंडा होने से ना Cookies बहुत क्रंची बनेंगी। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा जम गया है। तो अभी मैं क्या करूँगी, मेरे विस्कर पे ना थोड़ा बटर लगा हुआ था वो मैंने हाथों में ले लिया है सो that ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, इसमें थोड़ा ऑयल कंटेंट चला जाए और हमारा काम भी ना आसान हो जाए। तो ये जुड़ गया है और मैंने इसे साइड में भी रख दिया है। अब बारी आती है फ्रेंड्स इसको बेक करने की। तो बेक करने के लिए मैंने अपनी बेकिंग ट्रे ली है ओटीजी की और इसके अंदर सबसे पहले हम सेट करेंगे ये ऑडी का इको बेक बेकिंग पेपर ताकि हमारी Cookies अच्छे से सिक जाएँ और वो बिल्कुल भी चिपके नहीं। तो इस पे ना बिल्कुल भी आपको ऑयल बटर लगाने की ज़रूरत नहीं है और ये खास बात ये है फ्रेंड्स कि इको फ्रेंडली है और साथ में रीयूजेबल भी है। तो इस पेपर को ना आप कई बार Cookies बनाने में यूज़ कर सकते हैं। अब हमारी सारी Cookies बराबर की बने और आज हम कोई कटर भी यूज़ नहीं कर रहे, कोई मोल्ड भी यूज़ नहीं कर रहे, तो मैंने क्या किया, एक स्पून लिया है और उसके अंदर अपना सारा डो फिक्स कर लिया है और फिर हम उसे निकाल लेंगे, एक्स्ट्रा सारा रिमूव कर देंगे सो दैट हमें एक प्रॉपर मेजरमेंट मिल जाए और फिर हम बाकी की Cookies को भी इसी नाप का बना सकते हैं। अब जो ये छोटा सा पीस है इसको अच्छे से रोल करके हम हथेलियों से फ्लैट कर लेंगे और एक कुकी की शेप दे देंगे और इसे अपनी बेकिंग ट्रे पर रख देंगे। और ऐसे ही बार बार मैं मोल्ड में, मोल्ड नहीं मतलब स्पून के अंदर ये डो डाल रही हूँ ताकि नाप मिल जाए, एक्स्ट्रा निकाल रही हूँ और फिर उसे रोल करके हथेलियों से फ्लैट करके मैं ये कुकी की शेप बना रही हूँ। तो देखिएगा एक सी सारी Cookies हमारी बन करके रेडी होंगी। और यहाँ पर झटझट देखिए मैं बना बना करके रख रही हूँ। देखिए फ्रेंड्स कितने हाथ मेरे तेज चल रहे हैं, हाथ वाथ कुछ तेज नहीं चल रहे। जस्ट मैंने अपनी स्पीड को मोबाइल की को बढ़ा दिया है क्योंकि बहुत टाइम टेकिंग है ये काम। बैठ करके मैंने आसानी से किया था और फिर एक एक करके रख दिया था। और यहाँ पर देखिए सारी Cookies हमने अपनी बेकिंग ट्रे में सेट कर ली और आप देख सकते हैं मैंने गैप रखा है बीच में एक एक इंच का, क्योंकि ये थोड़ी सी फूलेंगी भी और उनको अच्छे से स्पेस मिल जाए, वो आपस में चिपके नहीं, उसके लिए आप गैप जरूर छोड़िएगा। और इन्हें ओवरलोडेड डबल चॉकलेट फ्लेवर बनाने के लिए मेरे पास चोको चिप है, तो वो लगभग 8 से 10 मैं एक Cookies पर चिपका दूँगी। और अभी ये थोड़ी सी फैलेंगी भी ना तो ये चोको चिप इतने इसमें मर्ज हो जाएँगे। तो धीरे धीरे करके फ्रेंड्स हम ये लगा देंगे। और इस काम में ना आप अपने बच्चों की हेल्प ले सकते हैं, हालाँकि मैंने नहीं ली क्योंकि उनसे हेल्प लेना मतलब काम बिगड़वाना है, आकर के कहेंगे ये खा लें, वो खा लें, ये कर दें, वो कर दें और सब फैला के रख देते हैं। बट अगर आपके बच्चे ठीक ठाक कर लेते हो तो जरूर हेल्प लीजिएगा और मेरी तरह है तो भैया खुद काम कर लीजिएगा, भले ही 10 मिनट एक्स्ट्रा लग जाए। तो यहाँ पर सारी Cookies पर मैंने चोको चिप लगा ली है। चलिए अब करते हैं इनको बेक। बेक करने के लिए फ्रेंड्स मैं यूज कर रही हूँ अपना 25 लीटर अगारो का ओटीजी, लेकिन Cookies बनाने के पहले भी इसको प्रीहीट करना होगा। तो मैंने 120 डिग्री पर सारी रॉड्स को ऑन करके 5 मिनट के लिए इसे प्रीहीट किया है, ज्यादा देर प्रीहीट नहीं करेंगे। और अब इस ब्लैक वाली बेकिंग ट्रे को हम रखेंगे मिडल वाली रैक पर। ध्यान रखिएगा यहाँ जाली वाली रैक यूज नहीं होगी, ब्लैक वाली ही यूज होगी। और अब टाइम दे रही हूँ मैं 15 minutes, temperature 120 degree and rods केवल नीचे वाली रॉड आपको ऑन रखनी है। और उतनी देर में जब तक ये बेक हो रही हैं तब तक बाकी का जो डो है उसकी भी हम Cookies रेडी कर लेते हैं और फिर उसे बेकिंग ट्रे पर शिफ्ट करके बेक कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने बड़ी सी थाली ली है स्टील की और उसी तरीके से चम्मच से मैं बराबर का अपना डो ले लेकर के ना हथेलियों से ये Cookies की शेप दे रही हूँ। और जब तक मेरी बाकी की Cookies बेक होंगी ये वाली तैयार हो जाएँगी। तो इससे समय थोड़ा बच जाएगा क्योंकि इसको बनाने के बाद मुझे लंच भी बनाना है फ्रेंड्स। ये सारा काम मैं 10 से 11-12 बजे के बीच में करती हूँ। तो लगी हुई हूँ अपने काम करने में। ये देखिए मेरी हमेशा कोशिश रहती है फ्रेंड्स कि आपको कुछ ना कुछ नया सिखा दूं और जो homebakers हैं उनको भी कुछ ऐसा सिखा दूं कि आप उससे अपना profit कमा सकें, क्योंकि केक केक कितना कोई लेगा, हर वक्त तो कोई ओकेजन भी नहीं होता। तो ऐसे में आप टैकोस बना सकते हैं, केक टेरेनियम बना सकते हैं या बेंटो केक बना सकते हैं। इस तरीके की नई नई चीज़ें भी अपने स्टेटस वगैरह पर लगा करके अपने कस्टमर को अट्रैक्ट कर सकते हैं कि भाई छोटे पैकेट में भी आप एंजॉयमेंट कर सकते हो। यहाँ देखिए सारी Cookies हमारी बन गई हैं और इनके ऊपर भी मैं चोको चिप्स लगा दूंगी। और चोको चिप्स फ्रेंड्स आप घर में भी बना सकते हैं अपनी चॉकलेट कंपाउंड से, और अगर टाइम नहीं है तो मार्केट का बना बनाया ले सकते हैं। ये मोड कंपनी के ही चोको चिप हैं, तो फटाफट से इनको लगा देते हैं। और जो जो मैंने नई नई रेसिपीज के बारे में फ्रेंड्स अभी आपसे बात की है ना, वो सारी मेरे चैनल पर अपलोड हैं, तो आप जरूर उन्हें विजिट कीजिएगा, देखिएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ले सकते हैं या मेरे चैनल पर विजिट करेंगे तो सब कुछ मिल जाएगा। क्योंकि आजकल का फ्रेंड्स जमाना ना बहुत आगे का है, जब तक आप नई चीज ट्राई नहीं करेंगे, दिखाएंगे नहीं, तो उनको पता कैसे लगेगा कि आप ये सब भी बना रहे हो। यहाँ देखिए ओटीजी हमारा बंद हो गया है, Cookies भी बेक हो गई हैं, बढ़िया फर्स्ट क्लास। ये देखिए फूल करके, तो इनको बाहर निकाल करके ना पहले पांच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे, क्योंकि गर्म होंगी तो सॉफ्ट होंगी, जैसे ही हल्की हल्की ठंडी होंगी ये क्रंची होती जाएंगी। तो नीचे से आप इनका टेक्सचर भी देख सकते हैं। तो मैंने साइड में शिफ्ट कर रही हूँ ताकि इस बेकिंग ट्रे पर मैं अपनी बनाई हुई बाकी की Cookies भी रख करके बेक कर लूँ। अभी ओटीजी भी गर्म है, तो अब हमारा काम ना फटाफट फटाफट होता जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर आप इस ओटीजी को परचेज करना चाहते हैं ना, अगारो का 25 लीटर बहुत बढ़िया काम करता है, मेरे सारे केक्स Cookies सब चीज मैं इसी में बेक करती हूँ और परफेक्ट रिजल्ट देता है। तो इसका online purchase link description box में है, आप ले सकते हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने फिर से ट्रे सेट कर ली है, फिर से मिडिल रैक में मैं इसे रखूंगी। प्रीहीट करने की अब जरूरत नहीं है क्योंकि ओटीजी पहले से ही गर्म है। और बस 120 डिग्री पर नीचे की रॉड्स को ऑन करके 15 मिनट में ही हमारी रेडी हो जाएंगी। तो ऐसे ही फ्रेंड्स बारी बारी करके मैंने सारी Cookies बेक कर ली। और फ्रेंड्स मैं होम बेकर के साथ एक यूट्यूबर भी हूँ, तो वीडियोस भी शूट करने होते हैं, तो जितना रायता नॉर्मली फैलता है ना उससे डबल फैलता है एक वीडियो बनाने में। और यहाँ पर देखिए धीरे धीरे करके सारी Cookies हमारी बन गई हैं। तो यहाँ पर मैं आपको थोड़ी सी इसकी प्रेजेंटेशन करके दिखाती हूँ कि कितनी लाजवाब हमारी ये Cookies के premix से झटपट से Cookies रेडी हुई हैं। कलर आप देख सकते हैं, इनका टेक्सचर देख सकते हैं, मतलब मार्केट वाली क्या डार्क फैंटेसी और क्या चॉकलेट वाली Cookies, सब फेल हैं इसके आगे फ्रेंड्स। और कम कीमत में आपको ये खूब profit दिलाएंगे। और इनकी क्रंच भी आपको सुनाती हूँ तोड़ करके, ये देखिए कितनी बढ़िया क्रंची साउंड है। बहुत ही लाजवाब Cookies बन करके रेडी हुई हैं फ्रेंड्स। और मेरे कस्टमर ने कॉल करके मुझे बोला था कि कुछ गिफ्टिंग का ऑप्शन है तो दीजिए, तो मैंने कई सारी चीजें उनको सजेस्ट की। फिर मैंने बोला मैं Cookies भी बना सकती हूँ, तो बोली Cookies तो कौन देता है। मैंने कहा नहीं, अगर अलग स्पेशल तरीके की हैं तो आप try कर सकते हैं। तो बोले चलिए दे के दिखाइए। तो मैंने उन्हें डिजाइनर बॉक्स में देने का वादा किया था। तो यहाँ पर देखिए मैंने बॉक्स लिया और ये मैंने सब Cookies का premix और यहाँ तक कि ये डिजाइनर बॉक्स सब flavoursome shop से मंगाया है, जिसका एड्रेस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और स्क्रीन पर नंबर भी है, आप मंगवा सकते हैं। काफी अच्छी अच्छी वैरायटीज, नई नई डिजाइनर उनके पास हैं।
और जैसा आप बोलेंगे छोटी पैकिंग बड़ी पैकिंग वो आपको अवेलेबल करा देंगी। ये देखिए, तो उनसे कांटेक्ट करके इस Cookies के प्रीमिक्स को, इस बॉक्स को जरूर मंगवाइएगा। अब ये देखिए बॉक्स तो रेडी हो गया है, बट डायरेक्ट Cookies इसमें नहीं रखेंगे। तो उसमें मैं क्या कर रही हूँ, ऑडी का ये जो यूनी रैप्स पेपर है ना, वो थोड़ा सा कट करके फोल्ड करके ना नीचे सेट कर लूंगी, क्योंकि कोई भी ऐसी चीज होती है ना जिसमें बटर और ऑयल लगा है उसके नीचे थोड़ा पेपर हो जाता है तो अच्छा रहता है, निशान नहीं पड़ता। तो यहाँ पर मैं पेपर कट कर रही हूँ और जितना मेरा बॉक्स है उसी हिसाब से कट करके फोल्ड करके इसके अंदर मैंने देखिए सेट भी कर लिया है। और अब आप आराम से इसके अंदर Cookies को रख करके डिलीवर कर सकते हैं। तो एक एक करके Cookies मैं रख देती हूँ। मेरे पास वैसे 20-22 उन्होंने बोली थी Cookies रख दीजिएगा, तो देखती हूँ इस बॉक्स में कितनी आ जाती हैं। और यहाँ पर मुझे ना थोड़ा सा सेटिंग बैठानी पड़ रही है, बॉक्स इस साइज का है कि दो दो Cookies में रख रही हूँ और बीच में फिर एक स्टैंडिंग पोजीशन में रख दूंगी। तो अगर आप एक होम बेकर हैं फ्रेंड्स, नई नई चीजें try कीजिए, इस प्रीमिक्स को बनाइए, Cookies बनाइए, चाहे घर के लिए बनाइए, स्टेटस पे लगाइए और फिर देखिएगा आपके पास Order की कैसे बरसात होती है। क्योंकि मार्केट की चीजों को लेने से हर कोई बचता है, भले ही प्रीमिक्स मार्केट का हो, लेकिन जब उसमें हाथ हमारा लग जाता है ना घर के स्वाद का, तो उसके क्या कहने होते हैं। और यही देखिए जीता जाता आपके आगे रिजल्ट है। मैंने ये Cookies थोड़ी सी बनाकर अपने स्टेटस पर लगाई थी और रिजल्ट कि मेरे पास ये Order आ गया। ऐसे ही फ्रेंड्स टैकोज लगाए थे तो टैकोज का Order भी आया और ऐसे ही मैं नई नई चीजें try करती रहती हूँ। और यहाँ पर देखिए Cookies वाला डिजाइनर बॉक्स हमारा हो गया है रेडी। इसमें 22 Cookies मेरी आ गई थी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स पैकिंग तो आपने देख ली, अभी प्राइसिंग भी बताऊंगी, वीडियो को स्किप करके एंड करके मत जाइएगा। बट इतनी मेहनत की है, थोड़ा दिखाना तो बनता है। तो देखिए खुशी मेरे चेहरे पर, मेहनत से बनाई है, पसीने पसीने हो रही हूँ। और ये देखो इसकी साउंड, और जो मैंने खाकर फील किया फ्रेंड्स, बस वो सुन लीजिए एक बार।
बहुत ही ज़्यादा क्रंची है, बहुत ही ज़्यादा क्रंची। इसकी आवाज़ सुनिए आप, बहुत ही क्रंची है, मज़ा आ गया सच में।
तो इस तरीके से फ्रेंड्स Cookies हो गई हैं रेडी। अब बात करते हैं इसकी प्राइसिंग की। तो पर Cookies फ्रेंड्स मैंने टेन रुपीज की सेल की थी, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं बाईस Cookies मेरी इसके अंदर गई थी, तो 220 की Cookies एंड पंद्रह रुपए का मेरा ये डिजाइनर बॉक्स था। तो अच्छा खासा profit मेरा हो गया, जितने का प्रीमिक्स नहीं था उससे डबल का तो फायदा हो गया। तो इस तरीके से आप भी इसे try कीजिएगा। ये चीजें अगर आपको चाहिए प्रीमिक्स बॉक्स, तो आप flavoursome shop से ले सकते हैं। जरूर try करके अपने एक्सपीरियंसेस भी मेरे साथ शेयर कीजिएगा। और आज की वीडियो अगर आपको यूजफुल हेल्पफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी subscribe कर लीजिएगा। और हाँ, मेरा जो दूसरा चैनल है तारामधु डायरीज, उस पर भी विजिट कीजिएगा, वहां पर भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और Instagram फेसबुक पर भी फॉलो कर लीजिएगा फ्रेंड्स, बहुत मेहनत की है, इतना तो कर ही सकते हैं। चलिए मिलते हैं कल, बाय बाय, टेक केयर।